अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to cook with asma shariff, यानी कि आशिया का आशियाना। तो ये देखिए मैं Fish fry कर रही हूँ और इसकी झटपट इंस्टेंट रेसिपी और INGREDIENT'S मैं आपको बताऊंगी। चलिए तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसमें सब कुछ डाल दूंगी। तो ये देखिए बांगड़ा मच्छी है मेरे पास, ये एक के जी बांगड़ा मच्छी है। इसको लगभग जितने भी INGREDIENT'S लगते हैं मैं आपको बताऊंगी। तो पहले हम इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद मैं आपको एक ज़रूरी टिप देना चाहूँगी। पहले हम इसको साफ़ कर लेंगे, लास्ट में आपको एक ज़रूरी टिप दे दूँगी। तो ये देखिए मसाले है मेरे पास, नमक, हल्दी, dhanya powder, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा कलर ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पर मेरे पास एक कटोरी में आधा maida है, आधा कटोरी corn flour है। इन दोनों को मैं मिक्स कर लूँगी। दोनों को मिक्स करने के बाद सारे मसालों में हम ऐड कर लेंगे। दो टेबलस्पून garlic paste है मेरे पास। देखिए मैंने सारे मसालों को इस तरह से मिला लिया है और इन सारे एक कटोरी मसाला ये garlic paste है। अभी हम इसमें सारे मसालों को, सूखे मसालों को इसमें ऐड कर देंगे। और मेरे पास एक नींबू का रस भी है, एक नींबू काट के उसका रस ले लीजिए। अब सारे मसाले को हम ऐड कर लेंगे। मैंने बताया था आपको कलर भी, थोड़ा सा कलर ऐड कर लीजिएगा अगर आपको चाहिए तो। मैंने ऐड किया हुआ है, देखिए मैं कलर डाली हुई हूँ, वो कलर को मिक्स कर लीजिएगा। एक नींबू का रस हम एक कटोरी में ले लेंगे, फिर उसके बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे। और ज़रूरी टिप ये है कि आप जब भी कुछ भी नॉनवेज पका रहे हो तो उसे धोने के बाद थोड़ी देर हल्दी और garlic paste के साथ मिक्स करके पानी में उसको एक 10 से 15 मिनट रख दीजिएगा, ताकि उसमें की सारी बदबू या कुछ भी स्मेल होती है वो सारी चली जाएगी। तो सारे मसालों को, ये था मेरा ज़रूरी टिप आपके लिए। तो सारे मसालों को मैंने मिला लिया है। अभी हम Fish को मसाला लगा लेंगे। देखिए अच्छे से मैं हाथ से मिक्स कर रही हूँ। और देखिए मसालों को अच्छे तरीके से आप Fish के कॉर्नर्स में डीप मसाला लगा दीजिए ताकि उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और ये मसाला ऑयल में नहीं निकलेगा। और इसी तरह से आप सारे मछलियों को मसाला लगा दीजिए। लगा के बस तेल गरम होने तक आप इसको एक साइड पर रख दीजिएगा। और कभी भी कुछ भी fry कर रहे हो तो आपको तेल बहुत ही गरम करना होगा। अच्छे से गरम करके बाद fry कीजिएगा। मसाला ऑयल में चिपकेगा नहीं और कढ़ाई में, तवे में, कुछ भी पैन में उसमें भी चिपकेगा नहीं।
अगर आप ठंडे तेल में डाल देंगे तो सारा चिपक जाएगा। मैंने सारी मछलियों को मसाला लगा लिया है। अभी हम एक एक करके फ्राई कर लेंगे। मैंने तेल स्टोव पे, गैस पे तेल कढ़ाई में रख चुकी हूँ। तेल गरम होने के बाद हम सारे फिशेस को एक एक करके फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई कीजिएगा। कभी भी तेल को अच्छे से गरम कर लीजिएगा हाई फ्लेम पे। देखिए हमारा ऑयल गरम हो चुका है। अभी हम इसमें फ़िश ऐड करेंगे फ्राई करने के लिए। एक एक करके हम चार फिशेस मैं एक साथ डाल दूँगी। आपके पास कढ़ाई कितनी बड़ी है, आप उसमें कितने ऐड होंगे उतनी डाल दीजिएगा। अच्छे से तेल को अच्छे से टेम्परेचर पे हाई कर दीजिएगा। तेल का टेम्परेचर अच्छा होना चाहिए। रूम टेम्परेचर पे रख के आप फ्राई करेंगे तो सारा मसाला निकल जाएगा, मत फ्राई कीजिएगा। देखिए, तीखा और मसाला आपके घर पे जैसा खाते होंगे उतना ऐड कर लीजिएगा स्पाइसेस। मेरे घर पे तो तीखा बहुत ही कम खाते हैं तो इसके हिसाब से मैं कम ही लाल मिर्च यूज़ करती हूँ। अच्छे से फ्राई होने के बाद हम इसे काट लेंगे। देखिए, मसाला थोड़ा सा भी नहीं निकला है। सारे फिशेस को हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद प्लेट आउट कर लेंगे हम। हमारे फिशेस बन के तैयार हो चुके हैं। आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी और मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। और इंस्टाग्राम में भी मुझे फॉलो कीजिएगा। असमास किचन 89 है मेरा पेज, उसमें भी फॉलो कीजिएगा। तब इसी तरह से हम सारे फिशेस को फ्राई करेंगे। देखिए, हमारे फिशेस बनकर तैयार हो चुकी हैं। हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। देखिए, मछली में से थोड़ा भी मसाला इधर उधर नहीं हुआ है। बस इसी तरह की सेम क्वांटिटी में आप मसाला लीजिए, कॉर्नफ्लावर और मैदे को सेम क्वांटिटी पे लीजिए। दो स्पून कॉर्नफ्लावर यानी दो स्पून मैदा, बस दोनों का बैलेंस इक्वल होना चाहिए तो आपका मसाला बन जाएगा इस तरह से। और मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों, दुआ में याद रखना। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।